दोस्तों गर आप भी दिल्ली में कोई अच्छी क्रिकेट अकैडमी ढून रहे हैं और उसके बारें पूरी इंफोर्मेशन लेना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुती इंफोर्मेटिव होने वाली है इसलिए इस वीडियो को लास तक जरूर देखें जिसमें हम को इंफूर्मेटर बनने का सफना भी पूरा कर सकते हैं तो बिना किसी दे़ी के चेल ये शुरू करते हैं सबस्क्र tr Ond court है जोकि फॉर्मर इंजइन टीम क्रीट प्लेयर विरेंदट रसक्रेशनल कोंचे हैं और समय समय किभडिं़ попад कर्यों मेच्ट के प्रोपर ग्राउंड साथ में आपके स्किल्स को इंप्रूव करने के लिए प्रोफेशनल कोचिस हैं और समय समय पर विरिंदे सहभाग भी सेशन लेने और बच्चों के साथ अपना एक्स्पिरियंस शेयर करने आते रहते हैं अकैडमी की फीज की अगर बात करें तो मंतली फीज है 3,000 रुपे, क्वेटरली फीज है 13,000, हाफेरली फीज है 20,000 रुपे और अगर आप पुरी साल की फीज देना चाहते हैं तो आपको देने होंगे 27,000 रुपे ये अकैडमी से तीन दीन ओपन होती है जो की फ्राइडे, सेटर्डे और संडे हैं सबसे अच्छी बात ये कि अगर आप इस अकैडमी में रहकर अच्छा प्रफॉर्म करते हैं तो आपको फोरें टूर में इंगलेंड और साउथ अर्टिका में मैश केलने का भी मौका मिले अन्मुक्चन और कुलबंध खिजडोलिया जैसे कई प्रेयर्स निकले हैं अकैडमी की फैसिलिटी की अगर बात करें तो ऐसी कोई फैसिलिटी नहीं जो इस अकैडमी में ना हो फिर चाहिए वो सिमेंटेट विकेट हो टर्फ या एस्टो टर्फ बॉलिं मुशी मैच खेल अकैडमी के लिए बड़ा ग्राउंड और साथ में होस्टल भी है अकैडमी फीस के अकर बात करें तो मंतली फीस है 3500 रुपे और अगर आप होस्टल लेना चाहते हैं तो होस्टल की साल भर की फीस है 2,00,00, अगर आप इस अकैडमी में अडमीशन लेकर अच्छा पर्फॉ अकैडमी में इससे एक है 1983 वर्ल्ड कप में भारते टीम का हिस्सर है सर मननलाल जी की अकैडमी जिससे सिरीपोर्ट अकैडमी के नाम से भी जाना चाता है जिसकी लोकेशन है DDA सिरीपोर्ट स्पोर्ट कॉम्पलेक्स खेल गाउं मान नियो दिल्ली अगर आपकी एच 7 साल से 16 साल के बीच में है तो इस अकैडमी में आपका एडमीशन बेना ट्रायल के हो जाएगा लेकिन अगर आपकी एच 7 साल से उपर है तो आपको इस अकैडमी में एडमीशन के लिए ट्रायल देना होगा जिसमें आपके खेल की कई बारिकिया देखी जाएंगी तभी आपको इ इस अकैडमी में Thursday, Friday, Saturday और Sunday को ही आप ट्रेक्टिस कर सकते हैं। अकैडमी की फीस की बात करें तो इस अकैडमी की मंतली फीस है तीन हजार रुपे और सबसे बड़ी बात तो यह कि यहाँ आपको अकैडमी की बात करें तो दिल्ली में इसके चार सेंटर है पहला सेंटर है सोफिया स्कूल पस्चिम विहाद दूसरा है S.D.Public School कीरती नगर तीसरा है D.D.A. हरी नगर स्पोर्ट्स कॉमपलेक्स और चोता है D.D.A. स्पोर्ट्स कॉमपलेक्स दौर का अकैडमी की फीस की बात करें तो इस अकैडमी की रेजिटेशन फीस है 10,000 रुपे और तीन महीने की फीस है 5,000 रुपे इस अकैडमी में आप Thursday, Friday, Saturday और Sunday को ही प्रेक्टेस कर सकते हैं अगर आपकी एज 7 साल से लेकर 14 साल के बीच में है तो अकैडमी में आपका अडमीशन बिना किसी ट्राइल के हो जाएगा लेकिन अगर आपकी ए 14 साल से ज्यादा है तो आपको एडमीशन के लिए ट्राइल देना होगा हमारी टोप 5 दिल्ली के बेस्ट अकैडमी में लास्ट और सबसे बेस्ट अकैडमी है सौनेट क्रिकेट कलब दिल्ली जिसके फाउंडर है कोश तारक सीना जिनों शीकर धवन, आशिश नहरा, रिश्चापन जैसे कई प्लेयर्स इंडियन टीम को दिये इसके अलावा कई स्टेट और रंजी ट्रॉफी प्लेयर भी है कोश तारक सीना को रास्ट पती द्वारा द्रोन शारे आवोर्ड से भी सम्मानित किया गया है इस अकैडमी के लोकेशन है दुर्गाबाई देश्मुक साउथ केंपस मियर श्री वेंकर टेश्वा पॉलिज डीउ अगर आपको इस अकैडमी में अडमिशन लेना है तो आपको भी ट्रॉयल देना होगा ट्रॉयल के बाद आपकी एज ग्रॉप के हिसाब से आपको आपके बैश किमें डिवाइड कर दिया जाएगा और आपको आपके अकैडमी टाइमिंग भी उसी अकॉर्डिंग बताई जाएगी फीस की अगर बात करें तो फीस भी आपको आपके ट्रॉयल में पास होने के बाद ही आपके एज ग्रॉप को देखकर आपको बताई जाएगी अगर आप एक अच्छे क्रिकेट रहें और पहले क्रिकेट खेल चुके हैं तो आपके लिए अकैडमी काफी बेनफिशल हो सकती है वीडियो अच्छे लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरू कीजिए और कमेट से बताईए कि आपको कौन सी अकैडमी सबसे अच्छे लगी और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले